दोस्तो क्या आपको पता है कि कोका कोला जो आप पीते हो उसको बनाने का फॉर्मला इस दुनिया में सिर्फ दो लोगों को ही पता है और इन दो लोगों को साथ में कभी भी जाने की अनुमती नहीं है और दोस्तो सिल्डी से साथ किलोमेटर दूर एक गाव है यहाँ पर लोगों के गेट 24 घंटे खुले रहते हैं ये लोग गेट खोल कर ही सोते हैं और दोस्तो क्या आपको पता है कि पैन के ढखकन का आखरी सीरा चबाने वाले सबसे ज़्यादा क्रियेटिव रहते हैं इस वी सबसे जवान देश माना जाता है क्योंकि यहां की पॉपुलेशन में सबसे ज़्यादा लोगों की जनसंख्या है और इंडिया में ही सिमला को देश के सबसे जवा सहर माना जाता है क्योंकि यहां के 55% लोगों की उम्र 16 से 55 के बीच है एक तो सिमला बहुत ही अच्छी जग में केवल दो लोगों को कोका कोला बनाने की विधी पता है उन दोनों को एक साथ यात्रा करने की भी अनुमती नहीं है और उनके पीछे हमेशा सीक्रेट एजेंट लगे हुए रहते हैं कि ये लोग किस से बात कर रहे हैं किस से मिल रहे हैं ताकि कोका कोला बनाने का तो इसी प्रजातिया जो अपने आनंद के लिए सेक्स का सहरा लेते हैं, इंसान को भी सबसे ज़्यादा आनंद सेक्स करने के बाद ये आता है और यही सिम्टॉम्ज डॉल्फिन में भी देखने को मिले है और ये भी है कि जिस प्रजाति में जितना ज्यादा दिमाग रहता ह वह उतना ज्यादा सेक्स के तरफ आकर्सित होता है फैक्ट नमबर 22 पैबलो एसकोबार जो की इस दुनिया का सबसे बड़ा ड्रग डिलर था और इसके पास इतना पैसा था कि पैसे रखने के लिए इसके घर में जगह तक नहीं बची थी और फैक्ट यह है कि पैबलो बांधने के लिए इतना पैसा था इसके पास फैक्ट नमबर 21 दोस्तों एक बॉड़ी से रिलेटेट फैक्ट सुन लो यह दुनिया के सभी मैमल्स मैमल्स का मतलब जिसके ब्रेस्ट रहते हैं इस्तन रहते हैं जैसे कि इंसान बंदर गोरिला और वगेरा वगेरा इन सभी लोगों को पेसाब करने में 21 सेकंड लगते हैं मतलब हमारी बॉड़ी में हमें पेसाब जब भी लगती है जब हम कम से कम 21 सेकंड तक पेसाब कर सके उतना स्टोर होता है फैक्ट नमबर 19 दोस्तों सिल्डी से 60 किलोमेटर की दूरी पर बसे सनी सिंगनापूर गाउं में लो हो यहां के लोगों का ट्रस्ट भी कितना है एक दूसरे पर गेट खोल कर सोने पर भी किसी का सामान वगेरा चूरी नहीं होता है यह होती है सच्ची स्रद्धा फैक्ट नमबर 18 दोस्तों इसकूल में हम सभी ने यह हरकत जरूर की है जो इसकूल या कॉलेज में पेन के आख सेरी सीरों को चबाते हैं वो ज्यादा क्रियेटिव होते हैं और वो लोग ज्यादा क्रियेटिव इसलिए होते हैं क्योंकि उनके दिमाग में कुछ चल रहा है इसलिए वो कुछ सोच रहे हैं इसलिए हाथ में जो रहता है उसको मूँ में लेकर चबाना लगते हैं फैक्ट रहता है सभी को और जिसकी सेटेडे को छुट्टी नहीं रहती है उसकी भी साथ साड़े साथ बज़े तक छुट्टी हो ही जाती है और संडे को तो पता ही है सबको इसलिए साथ बच कर 26 मिनट एक्जेक टाइम निकाला है खुस रहने का दोस्तो क्या आपको पता है इस दुनिया में सव साल से जादा उम्र वाले लोगों की संख्या एक लाग अस्सी हजार है सिर्फ इतने सारे लोग अभी भी सव साल क्रॉस होने पर भी जी रहे हैं ये आकड़ा कुछी दिनों में कम होने वाला है इतनी बिमारिया और सब हाइब की वज़े से हम इंसानों ने अपने आपको बरवात कर लिया है दोस्तो हिटलर के बारे में तो हिस्ट्री में आपने सुना ही होगा ये इतना खराब आदमी था कि क्या बताऊं हिटलर अपनी भतीजी मतलब अपनी नीस एंजिला मारिया जिसको गेली भी कहते थे उसको नर खटमल रहता है ना जिसको हम बैट बग्स भी कहते हैं दरसल में ये नर खटमल मादा खटमल से जब संभोग करता है तो ये मादा खटमल के पेट में डायरेक्ट छेत करके अपना स्पम छोड़ देता है और अब ये नर खटमल जिस रास्ते से स्पम छोड़ना चाहिए उसे छोड़ कर पेट में डायरेक्ट गड़ा क्यों कर लेता है ये पता नहीं चल पाया अभी तक साइन्टिस्ट को ये तो उसी से पूछना पड़ेंगा इतनी क्या आग लगी है उसमें फैक्ट नमबर 13 दोस्तो सच्चा प्यार शिर्फ इंसानों के बीच में नहीं होता है दरसल में सच्चा प्यार कुछ-कुछ जानवरों के बीच में भी होता है और ये फैक्ट सुन लो कि हंस हमेशा जोडे में रहते हैं इनमें से अगर एक की भी मोत हो जाए तो दूसरे को मरने की सम्मावना भी बहुत बढ़ जाती है इस सच्चे प्यार की मिसाल होते है हंस हंस एक दूसरे से सच्चा प्यार करते है ठीक एक लड़का और लड़की की तरह सर्वे से ये पता चला है कि अक्सर हम फेस्बूक पर लोगों की फोटो देखकर उनके खुस होने का ज़्यादा अनुमान लगा लेते हैं जिसमें हम दुखी हो जाते हैं FBDP देखकर हम सोचते हैं देखो कितना मजे कर रहे हैं ये लोग और मुझे देखो मैं यहां क्या कर रहा हूं बस यही सोचकर लोग दुखि हो जाते हैं चिल करो यार किसी दूसरे से अपने को क्या करना खुस रहने के लिए किसी वज़ा की ज़रूरत नहीं पड़ती है फैक्ट नमबर 11 सुन मंदीर जो कि अम्रिस्टर में इस्तित है और ये मंदीर पूरे सोने का बना हुआ है और ये मंदीर 1577 में गुरु राम दास ने बनवाया था और फैक्ट ये है कि यहां की कॉम्मिनिटी इतनी अच्छी है कि पूरे इंडिया में कहीं नहीं है यहां के ल मतलब जो हमारे thoughts आते हैं उसे हम चाह कर भी नहीं रोक सकते हैं अगर हम हमारी सोच को रोकने की कोशिश करेंगे तो ये और ज्यादा आएगे दोस्तों क्या आपको पता है कि जब अगर हमें नीन आ रही होती है तो हमें क्या करना चाहिए दर असल में लोग कॉफी पीते है चाह पीते और कोई तो सिगरेट पीने वाले लेकिन नीन भगाने के लिए एपल, कोफी और चाहे से ज्यादा असरदार होता है तो आप रात में ज्यादा देर तक पढ़ाई या काम करते हो तो साथ में एपल भी रखे इससे आपको नीम जल्दी नहीं आएंगी इससे बस खा लो Fact No.8 क्या आपको पदा है हमारे पेट में जो एसीड रहता है उस एसीड का क्या नाम है इस एसीड का नाम है हाइड्रोकलोरिक एसीड और इस एसीड में इतनी तागत है कि एक बलेट को भी पचा सकता है बलेट को गला सकता है ये एसीड और इसको अपने हाथ पर डालोंगे तो आपके हाथ में गड़ा हो जाएगा लेकिन पेट को इसलिए नहीं जराता क्योंकि इसकी चमड़ी उसके हिसाब से बनी हुई होती है और इसके सेल्स और टिसूस रिपेर होते रहते हैं इसलिए फैक नमबर सेवन दोस्तों क्या आपको पदाए कि हमारी दुनिया में कितने टाइप्स की सेव है मतलब एपल है इस दुनिया में इतनी तरह के सेव है कि हर दिन हम एक खाए तो 20 सालों में भी उनकी संख्या पूरी नहीं होगी सोचो इतनी सारी वेराइटी से सिर्फ सेब में मतलब एपल में और हमें लगता था कि होगी जादा से जादा आर्दस वेराइटी और सभी सेब की प्राइस रेंज भी अलग-अलग है अपनी-अपनी capabilities और quality के हिसाब से Fact No.6 दोस्तों अमेरिका में कितने सारे भारती रहते है ये तो पता ही है आपको जिसमें से 36% डॉक्टर और 38% नासा में तो है ही है लेकिन अगर सभी भारतियों को अगर मिला दिया जाए जो अमेरिका में रह रहे है तो विद्विशों में कमाने वाले भारतियों कामगर हर सा साल एक लाग करोड़ अमेरिकी डॉलर कमाते हैं जिसमें से वह ये 30,000 करोड़ बचा कर भारत भेज देते हैं चलो अमेरिका में भले कमा रहे लेकिन आदा तो अपने ही देश में आ रहा है ना तो नो प्रॉब्लम फैक नमबर फाइब अगर आप दिन में 11 गंटे खुर्शी पर भटे रहते हैं तो आने वाले 3 सालों में आपकी मरत्यू के चांस 50% बढ़ जाते हैं डरने की बात नहीं है जो कोई ओफिस में काम करते हैं मैंने का अगर आप लगातर 11 गंटे चेयर पर बैठते हैं तो 50% च अब एक सांदर फैक्ट सुनो सपने तो हम सभी को आते हैं और हमें ऐसा लगता है कि हर कोई सपने देखता है लेकिन ऐसा नहीं है बच्चा सपने नहीं देखते हैं मेरा मतलब 3-4 साल की उम्र तक बच्चे सपने नहीं देखते हैं उसके बाद देखना स्टार्ट करते हैं 3 से चार साल होने के बाद फैक्ट नंबर 3 जो लोग राइट हेंड होते हैं वो अपना खाना लेफ्ट तरफ से खाते हैं मेरे कहने का मतलब जो लोग राइट हेंड से लिखते हैं या बैटिंग करते हैं वो लोग जब खाना खाते हैं तो लेफ्ट तरफ के दातों से खाते हैं उन्हीं में से एक और भविस्वानी की थी अलबर्ट आइंस्टैन ने, अलबर्ट आइंस्टैन का माना था कि अगर धर्ती से सारी मदुमक्या चली जाए तो इनसान अगले चार सालों में मर जाएगा, उन्होंने कहा था कि मदुमक्य के कारण हमारा जीवन संबह है, वरना हम सब खतम हो जाएंगे, इसलिए उनको कम से कम नुक्सान पहुचाएं, फैक्ट नमबर एक के पहले, अगर आपने अभी तक के बॉर्वन स्टूडियो को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और नोटिफिक्शन बेल पर भी प्रेस कर दीजिए, इससे आपको अगले वीडियो की जानकरी मिलते रहेंगी, मैं ऐसे ही मज़ेदार फैक्ट वाले वीडियो बनाते रहता हूँ, पुराने वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल में जाकर देख सकते हैं, फैक्ट नमबर वन, ये फैक्ट उनके लिए जो दिन बर आलची फैलाते रहते हैं और बेकारी फैलाते रहते हैं, दरहसल में आलची लोगों की मरत्यू स्मोकिंग करने वाले लोगों की तुलना में जल्दी हो जाती है, इसलिए आलच को छोड़ो और कुछ काम धंदा करो और दूसरों को कोशना बंद करो कि वो स्मोकिंग कर रहा है या फिर वो दारू पी रहा है, एक्टी रहो और मस्त जीओ, चलो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में, थैंक्स वर वचिंग इस वीडियो शेर इतना है,